हेलो my students, मैं Anup Sir, मेरे क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। तो चलिए बच्चों, आज आप लोग का जो इंतज़ार था बहुत दिनों का कि मॉडल question paper कब आएगा jac board का, तो आ चुका है। आप लोग देख लीजिए तेईस चौबीस का मॉडल पेपर है। आप लोग पूरा वीडियो को अच्छे से देखिएगा, इसमें जो भी ऑब्जेक्टिव दिया है, एनीथिंग कुछ भी जो भी दिया है वो भी आप लोग को बताया जाएगा। और मेरे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं, अगर अभी तक नहीं किए हैं बच्चों, तो आने वाले समय में कम से कम डेढ़ सौ से दो सौ क्वेश्चन हम ऑब्जेक्टिव कराने वाले हैं, जो इससे आप लोग का तीस नंबर जो है बच्चों सिक्योर हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए तो पूरा तो हम लोग पहले इंस्ट्रक्शन अच्छे से पढ़ लेते हैं। सबसे पहले तो ये जानते ही हैं कि आप लोग को अपने शब्दों में देना है, जितना भी क्वेश्चन है सब कंपलसरी है। बाप रे, देखिए कितना है, 52 क्वेश्चन, लेकिन अगर बकाना नहीं, इसमें 30 ऑब्जेक्टिव है, पता है ना। इसमें 30 क्या है बच्चों, ऑब्जेक्टिव है। उसके बाद आप लोग का 1 से 30 ऑब्जेक्टिव है, 31 से लेके 38 तक आप लोग का 6 क्वेश्चन है जो कि 2 मार्क्स का रहेगा, वेरी शॉर्ट टाइप है। उसके 39 से 46 6 क्वेश्चन 3 मार्क्स का है ना। उसके बाद आप लोग का 47 से 52 5 4 क्वेश्चन रहेगा, मतलब, मतलब मैक्सिमम कितना मार्क्स का रहेगा, 5। तो चलिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग के सामने आ रहा है कि जो रिलेशनशिप होता है फर्म का। तो देखिए बच्चों, जो भी आप लोग का एक क्वेश्चन तो हमेशा रिपीट करता है कि जो फर्म का जो रिलेशन होता है ना, पार्टनर लोग के भी पार्टनर और फर्म का जो रिलेशन होता है ना बच्चों, वो एजेंट का होता है। क्या होता है, एक एजेंट का। तुम हमेशा अच्छा से याद कर लीजिएगा इसको। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो को अकबका के देखने का जरूरत नहीं, आराम से देखिए, आप लोग का सब्जेक्टिव भी कराया जाएगा और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले समय में होगा। अभी समय तो आ ही रहा है बच्चों, जनवरी में करवाएंगे, बहुत सारा टॉपिक करवाएंगे। सिर्फ आप लोग को वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप लोग को पता चल सके। ये क्या है देखिए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। एक चीज़ हम आप लोग को बता देते हैं यहाँ पर, इसका आंसर तो एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट होगा। जितना हम लोग पीएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट में टू साइड में लिखते हैं, ठीक है, टू साइड में जितना भी लिखते हैं सब एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट होता है बच्चों। इसके बाद क्या लिखता है कि हम लोग का थ्री, थ्री इयर्स का प्रोचन, सॉरी फोर इयर्स का प्रॉफिट दिया है, गुडविल निकालना है 2 इयर्स। तो देखिए कोई भी चीज़ हम लोग जब गुडविल निकालते हैं तो फॉर्मूला क्या होता है, average profit equal to total profit divided by number of year. तो देखिए टोटल प्रॉफिट हम लोग कितना, बारह आठ बीस, बीस और दस तीस और दस चालीस भागा चार, दस इंटू दो बीस हज़ार इसका आंसर होगा बच्चों, सी नंबर 3 का। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोग को डरना नहीं है, बहुत सारा एमसीक्यू करवाएंगे। अगर ये jac board के द्वारा और, और सेट नहीं भी आता है तो बहुत सारा हम तीस तीस क्वेश्चन बोले तो डेढ़ दो, दो दो सौ क्वेश्चन तक का आप लोग को करवाएंगे। सिर्फ आप लोग को साथ देना है, वीडियो को देखना है। क्या लिखता है, एक्स और Y two two is to three में डिवाइड कर रहा था, ठीक है, they share profit in equal ratio. देखिए तो आप लोग को हम पहले, पहले भी बताए हैं, जब भी हम वीडियो डाले हैं तो पहले का वीडियो भी आप लोग देख सकते हैं जाके। तो इसमें क्या निकालने बोला है, किस अनुपात में सेक्रीफाइस रेशियो बराबर होता है बच्चों, ठीक है, सेक्रीफाइस रेशियो बराबर होता है ओल्ड रेशियो, ठीक है, माइनस न्यू रेशियो। जब आप लोग इसको कैलकुलेशन कीजिएगा ना ठीक है, जब इसका आप लोग कैलकुलेशन कीजिएगा तो इसका आंसर जो है बच्चों फोर नंबर का, ठीक है, वाई सेक्रीफाइस करेगा। ठीक है, कौन सेक्रीफाइस करेगा, वाई सेक्रीफाइस करेगा। ठीक है, वाई कितना सेक्रीफाइस करेगा, वन बाई टेन, तो लगता है इसका आंसर वन बाई फाइव दे दिया नहीं, आंसर इसका होगा सी। ठीक है, फोर का क्या होगा बच्चों, सी, आंसर यहाँ बी दे दिया है, आप लोग निकाल के देख लीजिएगा। ठीक है, आप लोग भी एक बार निकाल के देख लीजिएगा, two by five, three by five minus one by ten, ठीक है, हाँ one, one by two, one by two होगा। तो आप लोग जब कैलकुलेशन कीजिएगा ना तो इसका वन बाय, ठीक है, वन बाय टेन आएगा, जबकि यहाँ आंसर दे दिया वन बाय फाइव, तो इसका आंसर सी आप लोग करेक्शन कर लीजिएगा। ठीक है, क्या लिखता है कि recording of, recording of an unrecorded assets reconstitution of partnership will be, ये गेन होता है। ठीक है ना, क्योंकि अनरिकॉर्डेड एसेट्स प्रॉफिट होता है ना, इसलिए गेन होगा बच्चों। सेक्रीफाइस रेशियो का यहाँ दिया है तो आप लोग गेनिंग रेशियो का भी फॉर्मूला याद कर लीजिए, तो जानते ही आप लोग बी होगा सिक्स का। और गेनिंग रेशियो बराबर क्या होता है, new ratio minus old ratio. अगर कोई नया पार्टनर एडमिट हो रहा है बच्चों तो इसका मतलब क्या होता है, कब वो एडमिट हो सकता है, तो आप लोग को पता ही है, जब तक पुराना जितना भी पार्टनर है जब तक सब एग्री नहीं रहेगा तब तक नया पार्टनर एडमिट नहीं हो सकता है। एट नंबर क्या लिखता है कि जो जनरल रिजर्व रहता है वो हम लोग कहाँ लिखते हैं, जो कहाँ ट्रांसफ़र करते हैं, तो ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग नाइन नंबर क्या लिखता है, एक नए साझेदार के प्रवेश का क्या कारण होता है, तो पार्टनरशिप रिकॉन्स्टिट्यूट होता है। ठीक है, बदलता नहीं है, बंद नहीं होता है, कुछ नहीं होता, रिकॉन्स्टिट्यूट पुनर्गठन हो जाता है। गुडविल इज पेड आउट, ठीक है, goodwill is paid out to the retiring partner old ratio में। ठीक है, और पुराना पार्टनर उसको जो रिमेनिंग पार्टनर उसको गेनिंग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करता है, इसलिए कंफ्यूज होने का बात नहीं है। क्या लिखता है, assets and liabilities at their revalued, revaluation जब होता है तो रिवैल्यूड को हम लोग कहाँ दिखाते हैं, तो न्यू बैलेंस शीट में, जो नया बैलेंस शीट बनता है ना बच्चों, उसमें हम लोग दिखाते हैं। आप लोग का एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा, टेंशन लेने का बात नहीं है। एक्स वाई जेड तीन पार्टनर है, सबसे पहले इसको रेशियो को इक्वल कर लेना है बच्चों। क्या करना है, रेशियो को इक्वल करना है एलसीएम लेके, तो आप लोग आएगा फाइव एट सेवन, ठीक है, कितना आएगा फाइव एट सेवन आएगा। ठीक है, कौन रिटायर हो रहा है, तो जेड चल गया था फाइव इस टू एट, ये वाला आ जाएगा ए नंबर इसका। ठीक है, ट्वेल्व, ए ट्वेल्व का क्या हो जाएगा ए नंबर। नेक्स्ट क्या लिखता है कि on death of a partner, अगर कोई पार्टनर का डेथ हो जाता है तो कैपिटल अकाउंट में क्या क्रेडिट किया जाएगा, तो उसका गुडविल। ठीक है, क्या क्रेडिट किया जाएगा बच्चों, उसका गुडविल। इसका सब्जेक्टिव भी बहुत अच्छे तरीके से कराया जाएगा, सिर्फ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अगर नहीं सब्सक्राइब किए, बार बार इसलिए बोल रहे बच्चों क्योंकि आप ही लोग को प्रॉफिट है, क्योंकि आने वाले समय बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो हम लाने वाले हैं। ऑब्जेक्टिव हो, सब्जेक्टिव हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो, थ्योरी हो, कुछ भी हो, बिजनेस स्टडी हो, ईटीपी हो, मेरा पहले का भी जाके आप लोग देख सकते हैं, बहुत सारा वीडियो हम पिछले वर्ष भी डाले थे।
The purpose of the, the purpose of issue premium is, ये तो जानते हैं फेस वैल्यू से जो अधिक पर इशू होता है उसको क्या बोला जाता है, प्रीमियम बोला जाता है। इसमें हम लोग पेड अप कैपिटल को लाइबिलिटी में शामिल करते हैं, बाकी सब तो फोकस में ऊपर में रहता है ना, पता है ना आप लोग को, सिर्फ हम लोग बॉक्स बंद कर करके रखते हैं। अगर हम लोग क्या लेते हैं, बैलेंस ऑफ फॉरफिटेड अकाउंट कहाँ ट्रांसफर करते हैं, share forfeited account debit to capital reserve account. इसको हम लोग कहाँ दिखाते हैं, जो शेयर फॉरफिटेड बन जाता है तो नोट्स टू अकाउंट में शेयर कैपिटल में दिखाते हैं, बैलेंस शीट का ये है, ठीक है। क्वेश्चन क्या लेता है, for the company premium on issue of debenture is क्या है, कैपिटल गेन होना चाहिए ना, क्योंकि जो प्रीमियम जो रहता है ना रेवेन्यू प्रॉफिट नहीं है, कैपिटल है, हमेशा नहीं आता, जब डिबेंचर इशू होगा उसी समय होगा, ठीक है। इस, इसका क्या है कि debenture which are transferable by only delivery are, जब भी मतलब जब भी आप को डिबेंचर को प्रस्तुत कीजिएगा तुरंत उसका पेमेंट हो जाएगा, उसको क्या बोलते हैं, बीरियर डिबेंचर, ठीक है। मतलब इसमें तुरंत पेमेंट हो जाएगा, जिसके पास रहेगा उसी के पास। इसके बाद इसमें क्या लिखता है कि अगर मान लीजिए डिबेंचर परचेज की ओपन मार्केट में उसको कैंसिल नहीं की तो हम लोग के पास इन्वेस्टमेंट के तौर में रहता है, कंपनी के पास उसको इन्वेस्टमेंट के तौर पे रखा जाता है। नेक्स्ट मंजिल हम लोग का आ रहा है, टेंशन नहीं लेना है। On debenture are those debenture of company which, देखिए ये क्या करता है कि ऑन डिबेंचर किसको बोलते हैं, ठीक है, ऑन डिबेंचर किसको बोलते हैं, जो कंपनी ओपन मार्केट से खरीदती है और अपने पास इन्वेस्टमेंट के तौर पर रखती है। Patent is the example of, ठीक है, पेटेंट क्या है बच्चों, किस चीज़ का एग्जाम्पल है, तो इंटेंजिबल एसेट्स है ये, ठीक है। इसके बाद क्या है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट आर द क्या है, एंड प्रोसेस है, तो, तो पता है आप लोग को कि ये लास्ट में हम लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है, जब प्रॉफिट एंड लॉस सब बन जाता है उसके बाद। ये आप लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या है, क्या है उसमें सिर्फ हम लोग मॉनेटरी मतलब जो मुद्रा में जिसको माप सकते हैं बच्चों वही लेते हैं, बाकी सब नहीं लेते हैं। Annual report is issue by the company, क्यों एनुअल रिपोर्ट क्यों किसको दिखता है, शेयर होल्डर, क्योंकि शेयर होल्डर को मालूम होना चाहिए कि कंपनी का क्या अभी कंडीशन है, तो शेयर होल्डर ही देखता है जो पैसा लगाया है, ठीक है। उसके बाद क्या लिखता है, comparison of financial statement indicate the trend of, देखिए क्या लिखता है कि जो कंपेरिजन हम लोग करते हैं क्या all of these profit level है, परफॉर्मेंस बताता है, फाइनेंशियल पोजीशन बताता है, तो ऑल ऑफ these, इसका आंसर क्या होगा, डी होगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा बच्चों, डी होगा। फिर क्या लिखता है, the ratio are primary measure of return, ठीक है। इसमें इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग जो कि जो रिटर्न आ रहा है वो रिटर्न का हम लोग किस रेशियो से पता चलता है, तो प्रॉफिटेबिलिटी कितना प्रॉफिट हो रहा है उससे हम लोग को पता चलता है कि हम लोग का क्या पोजीशन है प्रॉफिट का। The two basic measures of liquidity are, दो जो हम लोग का बेसिक लिक्विडिटी कहाँ से पता चलता है, ठीक है, दो आधारभूत माप क्या है, तो याद रखिएगा इसका होगा करंट रेशियो और लिक्विड रेशियो, जो कि इसका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आने का चांस है। Cash flow statement is based on, cash flow जो स्टेटमेंट है वो किस पे बेस होता है, तो कैश बेसिस Accounting, उसमें कैश का ही सिर्फ काम होता है।
लास्ट क्वेश्चन हम लोग का है सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव का कि on dissolution of a firm bank overdraft कहाँ लिखते हैं, तो Realisation Account में। ठीक है बच्चों, तो इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा मेरा वो, वो सब्जेक्टिव पर रहेगा, तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द आप लोग के सामने लाएंगे और पूरा विश्लेषण के साथ लाएंगे, बताने के साथ लाएंगे, आप लोग को पूरा समझ में आएगा। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।